जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में। तो दोस्तों आज हमारा क्वेश्चन बड़ा ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि यह क्वेश्चन कक्षा नवीं से लेके दोस्तों M P P S C, U P P S C तक आता है। तो दोस्तों आप इस प्रश्न में अच्छे से बने रहें और चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो देखिए दोस्तों क्या है, मृदा अपरदन के प्रमुख कारण बताइए। तो दोस्तों मृदा अपरदन के जो सटीक कारण हैं आज वो ही हम आज की इस वीडियो में देखेंगे, और जिससे कि आपके ये प्रश्न पाँच नंबर में आएगा तो पाँच नंबर, दो नंबर में आएगा दो नंबर, और तीन नंबर में आएगा तो तीन नंबर आपके पक्के हो जाएंगे। तो देखिए दोस्तों वनों का नाश। दोस्तों हमारे आसपास के जो जंगल हैं वो कटते जा रहे हैं। तो देखिए दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे कृषि के लिए भूमि का विस्तार करने तथा जलाने व इमारती लकड़ी की बढ़ती मांग को पूरा करने के लिए पिछले कई वर्षों से वनों का विनाश हो रहा है। यानी कि दोस्तों हमारे भारत में कृषि करने के लिए सबसे ज़्यादा भूमि है, लेकिन हमारे यहाँ वन भी बहुत अधिक थे, लेकिन अब वनों का विनाश हो रहा है धीरे धीरे। और जो आपने अभी पुष्पा फिल्म आई होगी रिसेंटली तो वो ज़रूर देखी होगी, उसमें चंदन के पेड़ काटे जाते हैं, लाल चंदन के पेड़, तो जिसके कारण हमारे वनों का विनाश हो रहा है, क्योंकि इस स्मगलिंग भी हो रही है पेड़ों की। इसके बाद फलतः पानी को नियंत्रित करने की शक्ति घट जाती है और भूमि कटाव बढ़ गया है। यानी कि दोस्तों जब जब जो वर्षा का पानी होता है वो अनियंत्रित हो जाता है, जिससे कि बाढ़ जैसी समस्याएं आती हैं। और क्योंकि दोस्तों आप जानते ही हैं, अगर पानी ज़मीन सोख नहीं पाएगी तो बाढ़ तो आनी है, क्योंकि पेड़ जो होते हैं वो पानी को नीचे ज़मीन में खींचते हैं, जिसके कारण हमें नीचे ज़मीन से पीने का पानी भी मिलता है और सब कुछ, बहुत सारी प्रॉब्लम्स का ये सॉल्यूशन है, वनों का विनाश ना करें तो। इसके बाद देखिए दोस्तों सेकंड है अत्यधिक पशुचरण चारण। तो देखिए दोस्तों पशुचारण पर नियंत्रण ना रखने से भी जंगलों की घास काट ली जाती है अथवा जानवरों द्वारा चर ली जाती है। इससे भूमि की ऊपरी परत हट जाती है और भूमि कटाव होने लगता है। तो दोस्तों ये भी एक बाढ़ का ही कारण है, जो भूस्खलन होते हैं वो उसका कारण है दोस्तों। एक क्या है जो दोस्तों आजकल मवेशी ज़्यादा आ गए हैं, जानवर ज़्यादा आ गए हैं, जिसके कारण दोस्तों मवेशी आप जानते होंगे गाय, गाय माता जो कि हमारे देश में अत्यधिक मात्रा में है, और दोस्तों वो रोड पे भी आपको मरी भी मिलेगी रोड पे, ट्रकों से कुचली कुचलाई मिलेगी, क्योंकि अत्यधिक ज़्यादा संख्या हो गई है हमारे भारत में। तो दोस्तों ऐसे ही दोस्तों जब गाय उस जगह का चारा चल लेगी जहाँ पर चारा था तो भूमि की ऊपरी परत आ जाएगी और जब वहाँ पर पानी बरसेगा तो वहाँ से रिसाव हो जाएगा, जिसके कारण भूमि कट जाएगी। इसके बाद देखिए दोस्तों अब आता है थर्ड वाला पॉइंट, आदिवासियों द्वारा जूमिंग कृषि करना। जूमिंग कृषि का होती है दोस्तों। देखिए दोस्तों हमारे देश में अनेक स्थानों पर आदिवासी जंगलों को साफ करके खेती करते हैं। तो दोस्तों ये एक प्रकार की उनकी प्रथा होती है कि आदिवासी पहले तो जंगल को साफ करते हैं एक जगह से और फिर वहाँ पर आग लगा के उस जगह को साफ करते हैं। इसके बाद आग लगा के जो राख बचती है वो उसे खाद के रूप में यूज करते हैं और जैसे ही एक साल यानी एक फसल लेने के बाद वहाँ से चले जाते हैं और फिर दूसरी जगह पर जो जूमिंग जूमिंग कृषि होती है दोस्तों इसे ही कहते हैं। जब फिर वे दूसरे साल दूसरी जगह पे जाते हैं और वहाँ से फिर दोबारा से जंगल साफ करते हैं और वहाँ से लकड़ियाँ जलाकर दोबारा खाद बनाते हैं और इस प्रकार यह समय चलता ही रहता है ये प्रक्रम, जिससे कि अत्यधिक वनों का विनाश हो रहा है। तो देखिए दोस्तों छोड़कर दूसरे स्थान पर जाते हैं जिससे पहले वाली भूमि का कटाव की समस्या उत्पन्न हो जाती है। तो दोस्तों यही थे मृदा मतलब कटाव, यानी कि जमीन का एक जगह से दूसरी जगह पर स्थानांतरण। तो देखिए दोस्तों थर्ड फोर्थ है हमारा पवन अपरदन। तो दोस्तों आप जानते ही होंगे जब हमारे राजस्थान एरिया में बहुत सी चट्टानें होती हैं, लेकिन वो पवन के कारण कट कट गई हैं दोस्तों, क्योंकि हवा अत्यधिक चलने के कारण वहाँ से वो चट्टानें पिघल गई हैं दोस्तों, बाहर रेत में बन गई हैं। इसी कारण रेगिस्तानों का निर्माण हो चुका है दोस्तों। तो देखिए दोस्तों अब आता है ये फाइव फिफ्थ वाला। तो देखिए दोस्तों मिट्टी का कटाव भारी वर्षा से होता है, क्योंकि मिट्टी कटकर बह जाती है और वास्तव में पानी में होने वाला कटाव तीन तरह से होता है। पहला पहला परत का कटाव होता है दोस्तों, इसके बाद सेकंड होता है नाली का कटाव, अंत में बाढ़ का कटाव आ जाता है। तो दोस्तों ये थी आज की इस वीडियो में इंफॉर्मेशन। अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो दोस्तों मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।